आज का ये जो वीडियो है ये उन लोगों के लिए है जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, दो चार बार पेपर दिए हैं, एक दो नंबर से फेल हो गए, सिलेक्शन नहीं हुआ, या जिनके साल दो साल हो गए अभी तक भी सिलेक्शन नहीं हुआ है। देखो, जो सरकारी नौकरी है, वर्तमान में जो स्थिति है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। इतना कंपटीशन है कि आजकल हर कोई सरकारी नौकरी के ही पीछे पड़ा हुआ है। तो इतनी ज़्यादा भीड़ होने से हो सकता है कि दो चार नंबरों से सिलेक्शन ना हो, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता कि सिलेक्शन होगा ही नहीं। जब 2018 में मेरी सरकारी नौकरी लगी थी तो क्या ऐसे ही लग गई थी क्या? उसमें कितनी मेहनत, क्या-क्या प्रयास करने पड़े थे, वो आप सुनोगे, समझोगे, तब आपको सारी चीज़ें क्लियर होगी कि वाकई में जिस स्टेज पे आज आप हो, थोड़ी और मेहनत कर लोगे नौकरी आपकी पक्की हो जाएगी। 2018 में जब मेरी नौकरी लग गई थी, उससे पहले मैं आपको बताऊं, एक छोटा सा गांव है बसावा, आप में से ज़्यादातर तो नाम भी नहीं जानते होंगे। नौवीं क्लास वहां से की, नौवीं क्लास तक वहां से पढ़ा, दसवीं में जयपुर आ गए। स्थिति ये थी कि जयपुर आने के बाद में हिंदी बोलने में भी शर्म आती थी। क्लास में दूसरा स्टूडेंट कोई हिंदी में बात करता था, उससे बोलने में भी शर्म आती थी। दसवीं क्लास में सप्लीमेंट्री आ गई, बिल्कुल एकदम टेंशन की दसवीं क्लास ही अपनी तो ख़राब हो गई, सप्लीमेंट्री कैसे जैसे पास की। आगे चल के ऐसे ही ग्रेजुएशन की, क्योंकि इतना नॉलेज नहीं था। और हो क्या रहा है कि बेसिक क्लियर नहीं है। बेसिक क्लियर नहीं होने के कारण क्या चीज़ें याद भी करोगे आप तो वो चीज़ें याद नहीं होंगी आपके। जैसे अगर आपके बेसिक क्लियर नहीं है, दो स्टूडेंट है, फर्स्ट जिसका बेसिक क्लियर है, सेकंड जिसका बेसिक क्लियर नहीं है, इसको 10 मिनट की चीज़, जिसको बेसिक क्लियर है 10 मिनट की चीज़ 10 मिनट में याद हो जाएंगी। बेसिक क्लियर नहीं है वो 10 मिनट वाली चीज़ याद करने में एक घंटा लगा देगा और थोड़े दिनों बाद में वापस भी भूल जाएगा। बेसिक क्लियर है वो नहीं भूलेगा। तो यहाँ आने के बाद में फिर आगे चल के कोचिंग क्लासेस, घर वाले बोले कि या तो आप कोई सरकारी नौकरी की तैयारी करो या फिर कोई मजदूरी करो कहीं पे, हमको तो पैसे चाहिए। सबके घर में ये होता है, मिडिल क्लास वाले लोग हैं, कोई करोड़पति है नहीं, सरकारी नौकरी इसलिए करते हैं ताकि जीवन निकल जाए, घर चल जाए, शादी ब्याह हो जाए, सबका यही रहता है। अब घर वालों ने बोल दिया कि सरकारी नौकरी की तैयारी करो, कोई बताने वाला नहीं है। देखो आज आपके साथ मैं खड़ा हूं हर चीज़ बताने के लिए, सारी चीज़ आपको समझाने के लिए, कोई बताने वाला नहीं किसकी तैयारी करें। ऐसे अखबार में देखा कि राजस्थान पुलिस की वैकेंसी आई हुई है, फॉर्म लगा दो, ये भी नहीं पता कि दौड़ होती है क्या होता है, कुछ नहीं पता, फॉर्म लगा दिया, कोचिंग ज्वाइन कर ली। अब कोचिंग में क्या पढ़ा रहे हैं क्या नहीं पढ़ा रहे, कुछ भी पल्ले नहीं पड़ रहा। थोड़े दो चार महीने गए, उसके बाद में कोचिंग भी छोड़ दी क्योंकि पार नहीं पड़ी, समझ में नहीं आया कुछ कि क्या करें क्या ना करें।
उसके बाद में सोचा बैंक में जाते हैं, बैंक के एग्ज़ाम दे के देखते हैं। बैंक का एग्ज़ाम दिया, देखा इंग्लिश में आया ज़ीरो नंबर, एकदम गोल, बिल्कुल एकदम ज़ीरो नंबर। दोस्त है वो हंस रहा है बढ़िया उस, क्योंकि उसके दो नंबर आए थे, मेरे से दो नंबर मतलब ज़्यादा ही हो गए, बहुत ज़्यादा नंबर हो गए दो नंबर तो। वो काफ़ी हंस रहा कि देख तेरे ज़ीरो आया, तो मैंने सोचा इसके तो पचास में पचास आए होंगे, मैं तेरे कितना आया? बोला मेरे दो नंबर आए, तेरे ज़ीरो आया। खूब हंसा। उस दिन सोचा कि आज के बाद ये जो ज़ीरो नंबर है ये जीवन में कभी नहीं आएगा। और इवन इंग्लिश की बात करें तो इतने नंबर आएंगे कि पास भी होंगे और अच्छे खासे नंबर भी लेकर आएंगे। वो ठान ली। और वो इंग्लिश में क्या ठान ली, हर चीज़ में ही ठान ली कि पहले सारी चीज़ों का मैं बेसिक क्लियर करूँगा। हो क्या रहा है कि स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर इंग्लिश नहीं आती, इंग्लिश क्यों नहीं आती, बेसिक ही क्लियर नहीं है आपके, कैसे आएगी? जब तक बेसिक पे कमांड नहीं करोगे, ही के साथ हैज क्यों आता है, ये अपने आप जब आने लग जाएगा, कोई बोलेगा ही हैज और कोई आपको बोल दिया ही हैव, तो आप बोलोगे हैव नहीं हैज आएगा, क्योंकि ही she it name के साथ तो हैज आता है। जब ये चीज़ें आपके अंदर बैठ जाएंगी, जैसे अभी मैं हिंदी बोल रहा हूँ, कुछ भी नहीं सोच रहा, समझ रहा, बोले जा रहा हूँ, ये चीज़ें जब आपके समझ में आने आने लग जाएंगी, इंग्लिश में इट वो जाएगा, वर आएगा, हैज आएगा, हैव आएगा, ये चीज़ें क्लियर होंगी, तब बेसिक क्लियर हो गया, कहीं नहीं अटकोगे आप। अभी जैसे करंट अफेयर की बात करूं, करंट अफेयर आप लोग याद कर रहे हो, मैं आपको बता रहा हूं, करंट अफेयर के क्वेश्चंस भी एग्जाम में काफ़ी आते हैं। याद करने का तरीका क्या है? देखो, जब मैं करंट अफेयर पढ़ता था, याद करता था, एक घटना आपको बताता हूँ, आज भी मुझे याद है। मैंने एक मेरी कॉपी बना रखी थी करंट अफेयर की अलग से, जो करंट अफेयर सर पढ़ाते थे वो आए, तो उन्होंने मेरी कॉपी देखी, बोले कॉपी ऐसे ही बना रखी है, कुछ याद भी है? तो मैंने बोला सर आप एक काम करो, इसका कोई भी पन्ना खोलो और मेरे से कुछ पूछो। तो सर ने एक पन्ना खोला और मेरे से एक सवाल किया। मैंने सवाल का जवाब तो दिया और साथ ही सर को ये भी बोला कि सर ये जो आपने पन्ना खोला है, इस पन्ने के ऊपर वाला क्वेश्चन ये है, नीचे वाला क्वेश्चन ये है, इसके साइड में ये क्वेश्चन लिखे हुए हैं। तो सर ने बोला पूरी किताब ही याद है क्या? मैंने बोला सर ये मेरे खुद के नोट्स है, मेरे को एक एक सारी चीज़ें याद है। जब जब ये चीज़ें आपके साथ होने लग जाएंगी, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। छोटी छोटी बारीकियों को पकड़ोगे ना आप, तब सिलेक्शन ले जाओगे। करंट अफेयर याद करने का तब भी वही फंडा था, आज भी वही फंडा है। मैं खुद भी जब लेकर बैठता हूं तो ऐसे ही चीज़ों को पढ़ता हूं आज भी। मैं बता रहा हूं कि एक मार्च से आप करंट अफेयर पढ़ो, अभी मैंने आपको बोला पढ़ने का तरीका क्या है। आपने मेरा वीडियो देख लिया करंट अफेयर का, वीडियो देखने के बाद में उसको आपने अपनी कॉपी बनाई, ऊपर लिखा एक मार्च 2024 करंट अफेयर, पहला क्वेश्चन उसका आंसर, उसके पास में उसके आसपास की चीज़ें भी लिखो। जैसे बांग्लादेश के बारे में लिख रहे हो तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका, करेंसी टका। अभी आपने वो ऐसा ही वाला मामला देखा होगा, एमपी की राजधानी पूछ ली, मध्य प्रदेश की राजधानी पूछी, वो भी नहीं पता। तो ये स्थिति कब होती है? जब बेसिक क्लियर नहीं होते। वो जो चीज़ें मैं आपको करवाता हूँ उसमें सारी चीज़ें बताता हूँ। बांग्लादेश राजधानी ढाका, करेंसी टका, क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो सारी लिखो। नेपाल की राजधानी काठमांडू है। ये सारी चीज़ें साथ साथ चलती हैं। तो आपने वीडियो देखा, उसके बाद में उसको लिखा, रिवीजन किया। अब नेक्स्ट डे जब आप 2 मार्च की क्लास देखोगे, क्लास देखने के बाद आप उसको लिखोगे, उससे पहले 1 मार्च वाला आप रिवीजन करोगे, तब जाके ये चीज़ें माइंड में फिट हो जाएंगी, करंट अफेयर कभी नहीं निकलेगा। और ये प्रोसेसिंग कितनी देर की है, लगभग आधा से एक घंटे की पूरी प्रोसेसिंग रहती है एक दिन में, उसमें आपके करंट अफेयर पूरा माइंड में बैठ जाएगा, कहीं से कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा, बस इतनी डिटेल कर ली, आपका काम हो गया। मैं केवल करंट अफेयर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सारे सब्जेक्ट की ही बात कर रहा हूँ। राजस्थान का आपको जीके पढ़ना है तो राजस्थान का जो बेसिक है वो आपके माइंड में होना चलना चाहिए। आपको कोई बोल दिया कि श्री गंगानगर, अच्छा श्री गंगानगर के बारे में बोल रहा है, कोई आपको कुछ भी बोला यार श्री गंगानगर में, श्री गंगानगर जाके आऊँगा मैं, आपके माइंड में अच्छा श्री गंगानगर राजस्थान का उत्तरी बिंदु कोणा गांव, अच्छा अच्छा श्री गंगानगर जाके आएगा ये श्री गंगानगर, अच्छा ऊपर ही ऊपर श्री गंगानगर पड़ता है, नीचे नीचे तो बांसवाड़ा पड़ता है, बोरकुट गांव कुशलगढ़ तहसील बांसवाड़ा पड़ता है, ऊपर ही ऊपर कोणा गांव श्री गंगानगर है। अच्छा श्री गंगानगर में क्या होता है, अन्न का कटोरा बोलते हैं इसको शायद, ये दिमाग में चले गए आपके, अच्छा अन्न का कटोरा इसको बोलते हैं। अच्छा श्री गंगानगर में सर्वाधिक आंधियाँ भी चलती हैं। अच्छा श्री गंगानगर अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाता है। जब ये चीज़ें माइंड में चलने लग जाएंगी ना, तब सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। श्री गंगानगर, श्री गंगानगर अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बना रहा है, अंतर्राज्यीय सीमा भी बना रहा है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा तो पाकिस्तान से बना रहा है, अंतर्राज्यीय सीमा पंजाब से बना रहा है। तो ये जब चीज़ें आपके चलने लग जाएंगी, देखो जब भी कोई चीज़ शुरू करते हो तो उसका बेसिक लेकर बैठो। राजस्थान का जीके शुरू कर रहे हो, राजस्थान की ज्योग्राफी लेके बैठो, उसकी बेसिक चीज़ें आप क्लियर करो। पूरा मैप आपको ध्यान होना चाहिए कि ये सीकर यहाँ आएगा, जयपुर यहाँ आएगा, बांसवाड़ा यहाँ आएगा, डूंगरपुर यहाँ आएगा, जैसलमेर इस तरफ आएगा, ऊपर की तरफ श्रीगंगानगर आएगा। ये पूरा जब मैप माइंड में चलेगा ना, तब सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। और रटने वाली चीज़ें सदाबहार नहीं होती। रट क्या चीज़ें रटोगे आप, बेसिक चीज़ों को नहीं रटा जा सकता। रटने वाली चीज़ें जैसे आपने इतिहास में कुछ रट लिया, महाराणा प्रताप का जन्म नौ मई पंद्रह सौ चालीस ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया कुंभलगढ़ कटारगढ़ के बादल महल की जूनी कचहरी में होता है, ये चीज़ें रट सकते हो आप, लेकिन बेसिक चीज़ें नहीं रटी जा सकती हैं। कुछ चीज़ें हैं जो समझनी ही आपको पड़ेंगी। जब इन चीज़ों को समझ के चलोगे तब सिलेक्शन पक्का है। उस समय जब हाई कोर्ट की वैकेंसी आई थी, जब मैंने टाइपिंग करना शुरू किया था, तब यह था कि पास नहीं होना, सबसे ज़्यादा नंबर लेके आने हैं। टाइपिंग में भी सत्तर अस्सी तक की स्पीड पहुंच गई थी। पेपर में भी ऐसे था कि हाँ अपना क्लियर हो जाएगा, सारी चीज़ें ठीक है, सब कुछ सही चल रहा है। स्ट्रगल करोगे तभी आपका आगे आपका सिलेक्शन होगा। अगर आप स्ट्रगल नहीं करोगे तो दिक्कतें आएंगी। दो चार नंबर से सब फेल होते हैं, सबकी लाइफ में आती है, सबकी लाइफ में एक बार जरूर आता है कि छोड़ देता हूँ, दूसरा काम कर लेता हूँ, लेकिन छोड़ने से पहले ये सोच लेना नब्बे परसेंट रास्ता पार हो चुका, केवल दस परसेंट बचा है। इस साल आपके पास R S M S S B steno है, पशु परिचय की तैयारी करने वालों के लिए पशु परिचय सुनहरा अवसर है, एल डी सी की वैकेंसी आई हुई है, पटवारी की वैकेंसी आपके आने वाली है। तो ये सुनहरा अवसर है, जितना हो सके इसका फायदा उठाओ, जितना हो सके संघर्ष जितना करना है इस साल आप कर लो।
अगले साल पर मत छोड़ो। जितना संघर्ष करना है, जितनी कोशिशें करनी है इस साल कर लो, आपकी कोशिशों में कोई कमी ना रहे। बारह बारह चौदह चौदह घंटे देना है, देना पड़ जाए, लेकिन एक आपके टेक लग जाए कि ये बंदा इसकी सरकारी नौकरी है, आपकी सरकारी नौकरी है, बस ये होना चाहिए। ये नाम ही काफ़ी होता है। और ये नाम कब होगा? जब इस साल ढंग से अच्छे से लगोगे, मेहनत कर लोगे, तब ये सारी चीज़ें आपके साथ होंगी। अगर ऐसे ही सरकारी नौकरी लगती तो आप सोचो कि एक पशु परिचर का पाँच हज़ार वैकेंसी है, बीस लाख फॉर्म लग गए, इंजीनियर तक उसमें फॉर्म लगा रहे हैं, तो आप सोचो बेरोजगारी का स्तर कितना है। सबको सरकारी नौकरी चाहिए, आपको कुछ हटके करना ही पड़ेगा। कुछ जब हटके करोगे तब ही नौकरी मिलेगी, भेड़ चाल में नहीं मिलेगी कि हाँ करंट अफेयर आ गया, वीडियो देख लिया, काम हो गया, कुछ नहीं आगे स्किप कर दिया, क्वेश्चन क्वेश्चन देख लिया, स्किप कर दिया, काम हो गया, नौकरी लग गई। ऐसे नौकरी लगती तो आज 20 के 20 लाख नौकरी लग जाते। नौकरी तभी लगेगी जब इस चीज़ को सीरियस लेके बैठोगे। एक एक चीज़ को, एक एक क्वेश्चन दिमाग में चलना चाहिए, तब जाके आपका काम होगा, तब जाके आपका एग्जाम क्लियर होगा। एक नहीं दस दस एग्जाम क्लियर हो जाएंगे। जिसका बेसिक क्लियर है उसका एग्जाम क्लियर है और उसके सारे एग्जाम क्लियर हैं। आपने देखा होगा किसी की जब एक नौकरी लगती है तो साथ ही दो चार और भी लग जाती हैं। क्यों लग जाती हैं? अब वो कॉन्सेप्ट समझ गया, अब उसके बेसिक चीज़ें क्लियर हो गई हैं, इसलिए अब उसको उस चीज़ का नॉलेज हो गया, उस फील्ड का नॉलेज सारा सपोज उसने ले लिया। तो ये आप में कब आएगा? आराम से निरंतर चलोगे, बेसिक्स के पीछे चलोगे, हर चीज़ की बारीकियों को समझोगे, तब आप आगे बढ़ोगे, लाइफ में आपको सफलता जरूर मिलेगी। इस वीडियो को जितना ज़्यादा उसके शेयर जरूर करें, ताकि जो भी स्टूडेंट है जो हार मान चुके हैं, थोड़ा उनमें कॉन्फिडेंस आए, वापस तैयारी में लगे और इस बार 100% 2024 में सरकारी नौकरी लगे, सिलेक्शन उनका पक्का हो। चैनल सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। धन्यवाद।